हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Easy Bankers चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो students Bihar post matric scholarship का फॉर्म फिलअप किए हैं, ठीक है, उनके लिए जो है हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे कि जो Bihar post matric scholarship के द्वारा जो है 25 मई को रखा गया था कि सारे स्टूडेंट्स का जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन वेरिफिकेशन कंप्लीट किया गया है कि नहीं, हम लोग इस वीडियो में देख लेते हैं। इसमें आपका तीन ऐसा डिस्ट्रिक्ट था जिसमें एक भी स्टूडेंट को जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ था, नालंदा, मधुबनी और बक्सर डिस्ट्रिक्ट का। इसमें वेरिफिकेशन एक भी स्टूडेंट्स का वेरिफिकेशन हुआ कि नहीं वो भी देखेंगे। और बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर हम लोग रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट कैसे चेक करते हैं, ठीक है, यह भी हम लोग देख लेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पे देखिए, जैसे ही आप पीएमएस को ऑफिशियल वेबसाइट पे आइएगा, गूगल गूगल पे आपको सर्च करना है PMS online B I H dot N I C dot in, ठीक है। तो आपको होम पेज खुल जाएगा पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप पोर्टल का। यहाँ पे आपका तीन लिंक गिवन है। पहला लिंक है आपका ready for payment partial list, दूसरा है आपका लिस्ट ऑफ फाइनलाइज स्टूडेंट और तीसरा है आपका वेरीफाई your application status. यह जो लिंक है आपका, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आप जो है अपना फॉर्म का अभी किस प्रोसेस में फॉर्म है उसको आप चेक कर पाइएगा पूरा क्लियर के साथ कि मेरा कौन कौन सा प्रोसेस में जो फॉर्म जो है वेरीफाइड हुआ है और कौन कौन सा फॉर्म वेरिफिकेशन बचा हुआ है। इसके लिए जो है आप वेरीफाई your application status में जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक मेंशन है ready for payment partial list, इस इस ई जो है आपका लिंक, इसमें जो है आपका वह स्टूडेंट्स का नाम रहता है जिसका जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स का नाम ready for payment partial list में नहीं है तो इसका मतलब यह होता है कि उनका वेरिफिकेशन जो है अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। लेकिन बिहार गवर्नमेंट के द्वारा जो है आपका 25 मई रखा गया था कि सारे स्टूडेंट्स का जो है वेरिफिकेशन वह कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। और आपका जो पेमेंट का लास्ट डेट रखा गया है वह 31 मई रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं कि आपका जो है कितना स्टूडेंट का जो है वो पेमेंट का प्रोसेस हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे आप देखिए, जो अभी आपका बैंक अकाउंट है वो आधार से लिंक होना चाहिए और बैंक अकाउंट एक्टिव होना चाहिए, तभी आपके अकाउंट में पैसा जाएगा, ठीक है। तो एक स्टूडेंट का डाउट था कि मेरा बैंक जो है वह आधार से लिंक नहीं है, वह पेमेंट पेंडिंग दिखा रहा है, फिर भी आपका पैसा जाएगा जब आप आधार से लिंक करवा लीजिएगा बैंक अकाउंट को। यहाँ पे देखिए, एक और पॉइंट था नोट में कि जो भी S C S T students है, ठीक है, उनको अगर इनकम अढ़ाई लाख तक है तो उनका जो भी कंपलसरी फ़ी होता है और मेंटेनेंस फ़ी, उसका फोर्टी परसेंट ही जो है बिहार गवर्नमेंट पे पे कर रही है। और जिनका इनकम जो है अढ़ाई लाख से तीन लाख तक है, उनका जो है हंड्रेड परसेंट जो है बिहार गवर्नमेंट दे रही है, ठीक है। अगर आपको वेरिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम हुआ है, मतलब रिजेक्ट कर दिया गया है फॉर्म, तो आप post matric Bihar help at the rate Gmail dot com पर संपर्क कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जो स्टूडेंट को चेक करने नहीं आता है रेडी फॉर पेमेंट पार्शलिटी, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका एकेडमिक ईयर सेलेक्ट करना है। यहाँ इक्कीस से बाईस है, बीस से इक्कीस है, उन्नीस से बीस है। तो जो भी एकेडमिक ईयर के लिए आप फॉर्म अप्लाई किए हैं उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे हम ऑल रहने देते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको होम डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है इंस्टीट्यूशन का। तो हम लोग जो भी डिस्ट्रिक्ट जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं, जिसमें हम लोग नालंदा डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि नालंदा डिस्ट्रिक्ट ऐसा डिस्ट्रिक्ट था जिसका एक भी वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ था। जो भी आदेश के बाद कंप्लीट हुआ कि नहीं वो भी हम लोग देख लेंगे। यहाँ पे आप कैटेगरी वाइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अगर जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी भी में भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद आपका इंस्टीट्यूशन नेम का भी ऑप्शन आता है, ठीक है, प्रॉपर आप एक इंस्टीट्यूट का भी चेक कर सकते हैं। आप अगर आपके पास ईमेल आईडी से चेक करना चाहते हैं, एप्लीकेशन आईडी से, उससे भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है, प्रॉपर आप खुद का चेक कर सकते हैं। तो हम लोग सर्च पे क्लिक करते हैं, हम लोग देखते हैं कि जो नालंदा डिस्ट्रिक्ट है इसमें क्या प्रोसेस है। यहाँ पे आप देखिए, अभी तक जो है नालंदा डिस्ट्रिक्ट का एक भी स्टूडेंट्स का फॉर्म वेरिफिकेशन नहीं हुआ है। उनके लिए डेडलाइन जारी किया गया था कि 25 मई को कंप्लीट कर दिया जाएगा, लेकिन 25 मई को जो है 25 मई से आज 27 मई हो चुका है, लेकिन एक भी स्टूडेंट का जो है फॉर्म वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ है। जो भी आपका पेमेंट का 31 मई लास्ट डेट रखा गया था, वो भी लग रहा है कि उसमें 31 मई तक जो है कंप्लीट नहीं होगा पेमेंट, ठीक है, क्योंकि अभी तक वेरिफिकेशन ही कंप्लीट, एक भी स्टूडेंट का वेरिफिकेशन नहीं हुआ है डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। इसी प्रकार जो आप जो है आप वो भी डिस्ट्रिक्ट का चेक कर सकते हैं, जैसे नालंदा था और एक मधुबनी भी डिस्ट्रिक्ट है जिसमें एक भी स्टूडेंट का फॉर्म वेरिफिकेशन नहीं हुआ था। इसमें चेक कर लेते हैं जो भी 25 मई के बाद जो है वेरिफिकेशन कंप्लीट हुआ है या नहीं, ठीक है। तो वेरिफिकेशन जो है आपका बहुत स्लो चल रहा है। पेमेंट जो भी इकतीस मई रखा गया था तो पॉसिबल नहीं है कि इकतीस मई तक सारे स्टूडेंट को पैसा चला जाएगा, क्योंकि अभी तक वेरिफिकेशन ही नहीं हुआ है, ठीक है। अगर आपको Bihar post matric scholarship से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.